जिन लोगों को सद्गुरु का साथ नहीं प्राप्थ होता, गुरु का साथ प्राप्थ नहीं होता, वो अपने जीवन को खुशाल कैसे बनाई? कही न तहीं कुछ न कुछ रुकावटे उसके जीवन में आ जाते हुआ। इस्ट्रेस मनेजमेंट के लिए भी काम करना पड़ेगा। गुरु का साथ नहीं प्राप्थ होता, गुरु का साथ प्राप्थ नहीं होता, वो अपने जीवन को खुशाल कैसे बनाए? क्योंकि तनाव इसकदर आज की समय में बढ़ गया है, कि व्यक्ति मेडिटेशन भी करने के कोशिश करता है, लेकिन वो मेडिटेशन नहीं कर पा प्राप्थ होता है, कि हर आदमी को अपने भीतर की आग जगानी पड़ेगी, अगर वो कुछ बनना चाहता है, तो उसे अपने भीतर की आग को जगाये रखने के लिए प्रेड़ना चाहिए, प्रेड़ना के लिए जहां गुरु का जीवन में होना महतुपूर्ण है, वही एक बात जरूरी है कि आप अच्छी पुस्तके पढ़िये, अच्छे आडियो सुनिये आप, अच्छे संदेश जो लोगों के हैं, सुक्तियां है, उनको पढ़ना चाहिए क्योंके स्वयम को प्रेरित तो करना ही पड़ेगा, अगर आप अपने आपको प्रेरित नहीं करते तो आपके भीतर की आग भुझ जाएगी, और जो आप होना चाहते हैं, वो कभी नहीं हो पाएगे, दूसरी बात यह है कि स्ट्रेस मेनेजमेंट भी अपने आपे में एक बड़ी चीज है, अपने तनाओ पर तो खुद ही आदमी को काबू पाना पड़ेगा, और उसके लि क्योंकि तनाओ से जहां बीमारियां आती हैं, जहां आप अपनी कारिक शमता को खो बैठते हैं, और जहां आपके जीवन में तनाओ रहने के कारण मुस्कराट खो जाती है, और उसके साथ में यह कि आप जीवन का अनंग लेना भूल जाते हैं, तो आपको स्ट्रेस मेनेज के लिए भी काम करना पड़ेगा, और हो सके तो जैसे यहां ध्यान केम्प लगा हुआ है, तो किसी ने किसी ध्यान में भी जाना चाहिए, और अच्छा हो कि आप प्रार्षन किया करें, कुछ भगवान पर भी छोड़ें, क्योंकि हम लोग हर समय सब कुछ खुद पर ही छो कि यहां उसके कारण इस कारण भी समस्यां आती हैं, तो संबालना तो खुद को खुद ही पड़ेगा.